नमस्कार, ABP News पर मैं हूँ आपके साथ शीरी East to West, Dirty Money का टेस्ट ऐसा इसले कहना पड़ रहा है क्योंकि देश में चारों दिशाओं में ब्रश्टाचार हो रहा है हर तरफ अवैद कैश, संपत्या मिल रही है ऐसा लगता है कि हर कोई बेइमानी के सागर में गोता लगा रहा हूँ ये देखकर बहुत घुसा भी आता है लेकिन क्या करें, हम और आप इसके खिलाफ आवाज उठाने के अलावा और कर भी क्या सकते हैं क्या हम इसे रोक सकते हैं, ये बहुत बड़ा सवाल है सोचे पोड़े में तो घर से हेलिकॉप्टर बरामद हुआ है, वो भी अगस्ता वैस्तलाइड आरोप है कि अविराश मोसले के नाम के बिल्डर के घर से मिले, इस हेलिकॉप्टर को घुटाले के पैसे से खरीदा गया अविराश का महराश्ट्र के कई नेताओं से करीबी रिष्टा रहा है शिवसेना के बड़े नेता संजराओं भी पात्राचाल घुटाले में गहरे फस्ते नजर आ रहे उन्हें E.D. नहीं रासत में ले लिया है बंगाल की राजनीती में भी कैश कांट सुर्फियों में है ममता सरकार में मंत्री रहे पार्थ चैटर जी की करीबी अरपिता मुखर जी के घर से जब से कैश मिला है तब से हर दिन कुछ ना कुछ खुलासे हो रहे सूत्रों के मिताबिक पार्थ चैटर जी ने पूशताच में कहा है कि इस कैश के बारे में पार्टी आला कमान को भी पता है क्या उनका इशारा ममता बनर जी पर तो नहीं इसके लावा जारखण में भी कैश कांड में बड़ा एक्शन हुआ है तो आप सबसे पहले आपको ब्रश्टाचार की ऐसी कहानी दिखाने जा रहे है जो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी पोड़े में अविनाश भोसले नाम के एक मश्रूर बिल्डर के घर से एक अगस्ता वेस्टलाइन हेलिकॉप्टर मिला है आरोफे की हेलिकॉप्टर एक बैंक गोटाले के पैसे से खरीदा गया इस गोटाले के तार भी कही ना कहीं राजुनीती से जुड़े हुए है अविनाश भोसले की दोस्ती महराश्टर के कई नेताउं से है अगस्ता वेस्टलैंड हेलिकॉप्टर सिर्फ नाम ही काफी है क्योंकि इसके दर्शन तो देश में शायद ही किसी ने किये थे बैठने की बाद तो दूर है देश के स्यादतर लोगों ने इस हेलिकॉप्टर का नाम पहली बार अगस्ता वेस्ट लेंड हेलिकॉप्टर घोटाले के दोरान ही सोना था आम लोगों को इसके साक्षा तर्शन का मौका पूने के मशूर बिल्डर अविनाश भासले के सोजने से मिला है आरूप है कि अविनाश ने ये हेलिकॉप्टर एक बैंक घोटाले के पैसे से खरीदा है खास बात ये है कि इस हेलिकॉप्टर को उन्होंने अपने घर पर छिपा रखा था इस हेलिकॉप्टर की कहानी आगे समझने से पहले आप अविनाश भौसले के चेहरे को अच्छे से पहचवान लीजिए क्योंकि इनके कहानी के बगार इस हेलिकॉप्टर की कहानी आप को समझ नहीं आएगी अविनाश भौसले को पूने के किंग आफ गुड टाइम्स का तमगा हासिल है उने की सडकों पर एक बेहत शामदार जो पहिया वाहन तेज रफ़तार दोड़ती दिखे और इसकी नमबर प्लेट पर 0088 लिखा हो तो मान लीजिए कि ये इंपोर्टेट कार बिल्डर अविनाश भौसले के बेड़े का हिस्सा है अविनाश भौसले चार दशक पहले सिर्फ एक आटो रिख्षा के मालिक थे लेकिन तब से अब तक उन्होंने एक लंबा सफर ताय किया है आज वो माहराश्ट्रो के बड़े बिल्डरों में से एक है उनके कंपने अविनाश भौसले इंफास्टक्चर लिमिटर अब बुनियादी ठांचे के विकास और हॉस्पटलेटिक अक्षेत्र में भी निवेश करती है बेशुमार दौलत कमाने वाले अविनाश भौसले की बेश कीमती संपत्यों में ये अगस्ता वेस्टलेंड हेलिकॉप्टर भी शामिल है इस अगस्ता वेस्टलेंड हेलिकॉप्टर को फिलहाल सीबियाई ने जब्त कर लिया है इस हेलिकॉप्टर तक CBI पहुँची कैसे ये कहानी भी बड़ी दिल्चस्प है इसके लिए आपको कपिल और धीरजवधावन को जानना होगा कपिल और धीरजवधावन दिवान हाउंसिंग फाइनेंस कमपनी यानि DHFL के मालिक है DHFL पर 17 बैंकों के समूहों को 34,000 करोड रुफे का चुना लगाने का आरूप है DHFL घुटाले की जाँच फिलहाल CBI कर रही है और देश में अलग-अलग जगाहों पर छापे मार कर घुटाले की रखम को तलाश रही है CBI को पता चला है कि घुटाले की रखम के ज़रिये कीमती पेंटिंग्स, हीरे जवाहराद, प्रॉपर्टी के लावा कई महंगी चीज़े खरीदी गई है इसी दुरान CBI को ये भी पता चला कि इस घुटाले की पैसे से एक हेलिकॉप्टर भी खरीदा गया था CBI सूत्रों के मताबक वधावन भायों ने घुटाले का पैसा कई कमपनियों की मदद से इधर उधर किया है जाँच में जिन कमपनियों के नाम सामने आए उससे पता चला कि उन कमपनियों से अविनाश भोसले और वधावन भाय जुड़े हुए है CBI सूत्रों के मताबक अविनाश भोसले वधावन भंधों का बेहत करीबी माना जाता है तहकिकात करते करते CBI को पता चला कि घुटाले के पैसे से एक हेलिकॉप्टर भी खरीदा गया था फिर CBI की दिमाग की बत्ति जली उन्हें शक हुआ कि ये हेलिकॉप्टर अविनाश भोसले के खर हो सकता है बस पिर क्या था CBI पहुच गई पूने में अविनाश भोसले के घर CBI के दावे के मुताबक हेलिकॉप्टर में अविनाश भोसले की भी कथित रूप से हिस्सेदारी है DHFL Yes Bank होटाले में गिरफतार उद्योगपती अविनाश भोसले इनके घर से CBI ने एक आलिशान हेलिकॉप्टर जब्त किया है अभी मैं यही घर के सामने खड़ा हूँ बानेर के इलाके में अविनाश भोसले का यह आलिशान घर है जहां से CBI ने यह हेलिकॉप्टर जब्त किया है पुने का अविनाश भोसले की जब्त किया है अविनाश भोसले के घर पर इस हेलिकॉप्टर का मिलना किसी फिल्म भी कहानी जैसा लगता है हिंदी फिल्मों में जिस तरह विलिन के बंगले में हेलिकॉप्टर से लेकर दुनिया की हर शान और शौकत का सामान होता है उसी तरह भोसले के घर में भी हेलिकॉप्टर कुछ वैसी ही कहानी बयान करता है अविनाश भोसले के घर से जब्त किये गए अगस्ता वेस्ट लेंड हेलिकॉप्टर के इस मॉडल का नंबर AW109 S.P. Grand New है इसके कीमत करीब 6 मिलियन डॉलर यानि करीब 50 करोड रुपए है जांच से ये भी पता चला है कि इस हेलिकॉप्टर को साल 2011 में खरीदा गया था अविनाश भोसले पूने में वो नाम है जो किसी पहचान का महताच नहीं है उनकी महराश्टु के राचनितिक सरकल में बड़े बड़े नेताओं से जान पहचान है वो उनके बीच उठते बैठते हैं उनके दामाद विश्वजीत पदम महराश्टु के उभरते हुए कॉंग्रिस नेताओं में से एक हैं और उधाव सरकार में मंत्री भी रहे थे उनका ये पॉलिटिकल कनेक्शन भी उन्हें जेल जाने से नहीं रोप पाया है 62 साल के अविनाश भौसले इस वक्त येस बैंक घुटाले में गरफतार हैं ये घुटाला 4727 करोड का था येस बैंक घुटाला 34,000 करोड के दियेच एफल घुटाले का ही एक हिस्सा है इच एफल घुटाले मामली में CBI वधावन बंधों को पहले ही गिरफतार कर चुकी है जो इस समय CBI की रिमान पर है महराश्चु के राजनीति खलकों में ऐसी चर्चा है कि इस घुटाले में देर सबेर कई राजनेताओं का भी नाम आ सकता है तो हम आपको बता रहे हैं कि इस टुवेस्ट आखिर कैसे डिर्टी मनी का ये गेम चल रहा है अब आपको एक बड़ी जानकारी भी दे देते हैं सूस्त्र ये जानकारी देने कि संजराउट के घर से इडी को साड़ी 11 लाक रोपा मिले है इडी संजराउट से उन पैसों की जानकारी मांग रहे हैं कि आखर ये पैसे किसके हैं और यहां कहां से आएं इडी के एक बड़े अधिकारी ने बताया है कि इन पैसों से जुड़े सवाल का जवाब नहीं दे पाए थे रहा है जिसके बाद इन पैसों कोशीज वी दिक किया गया और आगे की जांच की जारी है तो संजराउट के घर से साड़ी 11 लाग कैश मिला है सुत्रों से जानकारी संजराउट के घर से इस कैश को लेकर जानकारी जटाने की कोशिश एडी के अधिकारी करना है कि ये कैश कहां से आया किसका है जुसके बारे में कोई जवाब नहीं मिल पाया है इडी के अधिकार्यों को शवसेना सांसत संजराउट इस वक्त मुंबई में इडी के दफ्तर में है करीब 3 घंटे से इडी उनसे पूछताच कर रही है आजशाम इडी के टीम ने 9 घंटे की पूछताच के बाद संजराउट को हिरासत में लिया उनकी गिरफतारी होगी या फिर नहीं इस पर फिलाल सस्पेंस बना हुआ है क्योंकि संजराउट के वकील ने कहा है कि इडी ने राउट को नया समन दिया था उसी का जवाब देने के लिए संजराउट इडी दफतर आये है बहराल आजशाम जब इडी की टीम ने संजराउट को हिरासत में लिया तो उन्होंने जमकर शक्ती प्रदर्शन किया भगवा गमछा लहराते हुए कार के रूप टॉप पर विजय मुद्रा में इडी दफतर पहुँचे संजराउट और इडी दफतर पर पहुचकर कहा उनके खलाब सभी आरोब छूटे हैं वो लड़ेंगे और छूटेंगे तेरे खलाब तेरे खलाब जीस प्रकार से जूटी कारवाई जूटे कागर जूटे वीडान्स लोगों को मार मार कर पिट पिट कर बनाई जा रहे हैं यह सिर्फ महाराष्ट्र को कमजोर करने के लिए शिव सेना को कमजोर करने के लिए लेकिन शिव सेना कमजोर नहीं होगी तो पश्यम बंगाल की शिक्षब भर्ती घुटाले में मनी लॉंडरिंग की जांच मिचुटी एडी ने पूर्व मंत्री पार्थ चैटर जी के करीबी अर्पिता मुखर जी से जोड़ी आठ कम्पनियों के बैंक खाते को फ्रीज कर दिया है साथवे दिन के पूछताच में पार्थ ने घुटाले में खुलासा करते हुए कहा कि नेताओं के कहने पर नौक रिया दी कैश का ये अंबार किसे याद नहीं है पूरा देश अब इस कैश को पहचानता है ये कैश पश्चिब बंगाल के पूरु मंत्रे पार्थ चैटाजी की गरीबी अर्पिता मुखर जी के घर से मिला था एडी ने अर्पिता के दोनों घरों से मिला पचास करोड से ज्यादा का कैश तो जब्द कर ही लिया है लेकिन अब उन्होंने अर्पिता मुखर जी की कमपनियों के बैंक खातों में जमा आठ करोड रुपे भी जब्द कर लिये हैं एडी का आरूप है कि शेल कमपनियों के सर्ये कमपनियों के पैसों की हिरा फिरी की गई है सूत्रों के मताबिक पूछ ताच में अर्पिता ने कुछ लोगों के नाम भी बताए हैं जो अर्पिता के बिल खोरिया वाले फ्लैट पर पैसे लेकर आते थे इसके बाद ही शुकरवार रात एडी की टीम उस फ्लैट पर पहुंची थी और सीसी टीवी की फूटेज को खंगा ला गया था जिससे ये पता लग सके कि अर्पिता सच बोल रही है या नहीं एडी की पूच्ताच में अर्पिता ने खुलासा किया है कि वो महस पार्थ चैटर जी की संपत्यों की केरते कर थी अर्पिता ने कहा कि वो उन गेहनों को जरूर पहचानते थी जो एडी ने बरामत किये हैं उनका कहना है कि पार्थ चेटर जी ने उन्हें एक बहतर रहन सेहन दिया है सूत्रों के मताबक एडी के सामने अर्पिता जब ये खुलासे कर रही थे तब पार्थ चेटर जी बिना पलक जुकाए अर्पिता की तरफ देख रहे थे गीडी अब इस मामलेग में तह तक जाने का प्रयास कर रही है कि आखिरकार पिछले एक दशक में कितनी ऐसी प्रॉपटी खरीदी गई है जो या तो संयुक्त रूप से थी या फिर सिर्फ अर्पिता के नाम पे थी अर्पिता ने बार-बार कहा है कि उसे इस पैसे के बारे में कुछ नहीं पता है लेकिन उसके हस्ताक्षर बहुत कुछ कह रहे हैं वहीं दूसरी और पार्थो चैटर जी का कहना है कि अभी तक जो भी हुआ है वो सब शड़यंत्र है और समय आने पर ही सही खुलासा किया जाएगा फिलहाल राजनीती के इस दाओं पेच में नगत बरामत होना थम नहीं रहा खास बात यह है कि पार्थ चैटर जी भी नहीं मांते कि अर्पिता के घर से मिला कैश किसका है जब पार्थ चैटर जी से पूछा गया कि क्या उनके खलाब कोई साज़ुश कर रहा है तो इस सवाल पर कहा कि समय आने पर सब कुछ पता चल जाएगा साथ ही उन्होंने अर्पिता मुखर्ची के घरों से मिली नकदी को लेकर कहा कि ये मेरा पैसा नहीं है सूत्रों के मताबक अर्पिता मुखर्ची ने एडी को बताया है कि ये पैसे तबादलों के लिए और कॉलेजिस को मानता दिलाने में मदद करने के लिए रिश्वत के तोर पर लिए गए थे जब ये कथित घुटाला हुआ तो पार्थ चैटर जी राज्य के शिक्षा मंत्री थे सूत्रों के मताबक पार्थ चैटर जी ने ईडी को बताया कि शिक्षक भरती घुटाले में जिन लोगों से पैसे लिये गए उसके बारे में पार्टी में सब को पता था जिसमें पार्थ आला कमान भी शामिल है पार्थ चैटर जी ने ममता का सीधे तोर परतो नाम नहीं लिया लेकिन उनके इस बयान से सवाल उठ रहे हैं कि क्या उनका इशारा ममता बैनर जी की तरफ है यहां तक पार्थ चैटर जी के बात है वो कैबिनेट में नंबर टू पोजिशन में है पार्टी में भी नंबर टू पोजिशन में है उन्हें अगर किसी को रिकोर्टिंग करनी है तो वो सिर्फ मुक्य मंता बैनर जी या टीमची सुप्रिमो मंता बैनर जी क्या ये संभव है कि एतनी कोई भी मंत्री कहीं भी मूव्मेंट करता है तो उसकी जानकारी उसके सामने बैठने बारा सीजरूटी ओफिसर अपने वरिष्ट ओफिसर को देता है कि मंत्री की गाड़ी कहा से कहा तक के लिए रवाना हो रही है ये सारी चीजें जब सारे विधान का नियम है और उसके बावजूद अगर हम कहें इसकी जानकारी मुख्यमंत्री तक नहीं है तो मुझे लगता है कि यह हस्चार्ष को बात है और ये सिर्फ पार्टी और पार्टी को बचाने की कोशिश है सूत्रों के मताबिक पार्ट चैटर जी का दावा है कि उन्होंने कभी किसी शक्षक से पैसे नहीं मांगे वो सिर्फ पार्टी अलाकमान के और्डर का पालन कर रहे थे वो सिर्फ इस कैश के रखवा ले थे चैटर जी का दावा है कि सैकडों करोड रुपे तो पार्टी के लिए खर्च भी हो चुके हैं यो कैश मिला है वो तो सिर्फ ना मांत रहे पार्टी चैटर जी के इन दावों में कितना सच है ये तो जाच के बाद ही पता चलेगा पार्टी चैटर जी को और अर्पिता मुखर जी को देखें अब यहां पर लेकर आये गया है और चुकी पिछली बार आपको याद होगा जब दोनों के हाँ लाया गया था तो किस तरह से अर्पिता रो रही थी और अब जो है फिर मेडिकल चेकप के लिए लाया गया है क्योंकि 48 घंटे मिने यहां लाना है पार्थ चैटर जी को ममता बैनर जी का सबसे करीबी माना जाता है वो पार्टी की महासचिव थे एक तरह से पार्टी में वो नमबर दो थे यानि ममता के बाद सबसे बड़े नेता ऐसे में पार्थ चैटर जी का इस वक्त जो कुबूल नामा लीक हो रहा है उसकी आच तेर सबे मम्ता बैनर्ची तक भी पहुँच सकती है अब बात करने तें जारखन की बंगाल के हावडा में जारखन के तीन कॉंग्रसी विधाय कैश के साथ पकड़े गए इसके बाद जारखन की सियासत में भूच आला गया है कॉंग्रसी विधायकों से पैसा मिला बंगाल में हर कंप मचा हुआ है चारखन्ड में कैश कान को लेकर चारखन्ड कॉंग्रस लगतार विपक्ष के निशाने पर है अब कॉंग्रस ने तीनों विधायकों को सस्पेंड कर दिया है स्वभाविक है कि उसके लिए एक जुम्मेदार प्रभारी की हैच्चत से आँख बंद करना मुश्किल था कॉंग्रस अध्यक्षा के निर्देश पे उनके जहन में हमने ये बातने लाई और निश्यत रूप से ये कारवाई आवशक थी क्योंकि आज जिन मुल्यों के लिए हम लड़ रहे हैं उसमें इन प्रकार की गतिविदियों की कुई ज़गाएंगे उधर विधायक इर्फान अंसारी के घरवालों का कहना है कि वो तो तेवहारों में गरीबों को बाटने के लिए कपड़े खरीदने कोल काता गए थे पैसे उसी के हैं जो जामतड़ा छेतर है वहाँ हर साल लाखो लाख का साड़ी बढ़ता है हरतेवार में दुर्गा पुजा हो, सोराय हो, इद हो, बकरीद हो उसी के भली बाती अभी भी विधान सभा से एक दिन का छुटी मिला तो चले आए सारे विधायक फ्रेंडली भी हैं कि चली जब स्वापिंग कर लिया जाए उधर सस्पंड विधायकों की पार्टी ही उनके उपर जारखंड में सहीयोग से चल रही सरकार गिरानी के साज़िश रचने का शक जता रही है तो इरफान अंसारी के समर्थक पोच रहे हैं कि कहीं 45 लाख में सरकार गिरती है जिस तरह की घटना सामने आई है उससे ये प्रतीत होता है प्रथम दिश्टिया कि पूरे देश में जो एक अभियान चल रही है गैर भाजबास आसित सरकारों को गिराने का अईस्थिर करने का उसको यहां भी अन्याम देने की एक कोशिस दिखाई पड़ती है कोंग्रेस जहां एक तरफ बीजेपी पर जारखंड में ऑपरेशन लोटस चला कर सरकार गिराने का आरोप लगा रही है वहीं बीजेपी का दावा है केस में उसका कोई हाथ नहीं है कोई समझाता नहीं किया अभी जो बड़ी महात्रा में कैश परामद हुआ है तीन कॉंग्रेस विधायकों के पास पश्चिम बंगाल में उसमें कॉंग्रेस को सपष्ट करना चाहिए केंद्रिये कॉंग्रेस को प्रदेश कॉंग्रेस को कि आखिर ये तीन विधायक किसका पैसा लेकर जा रहे थे इस बीच कॉंग्रेस की विधायक जै मंगल सिंग ने पुलिस में शिकायत दी है केरफान अंसारी राजेश कच्छप और बिक्सल कोंगारी ने उन्हें दस करोड रुपे और मंत्री पद का ओफर दे कर कोलकाता बुलवाया था जै मंगल सिंग की इ हेमंत विस्वु शर्मा का भी जिक रहे शिकायत में नाम आने के बाद हेमंत विस्वु शर्मा भी सामने आए और सफाय दी कॉंग्रेस का बड़ा बड़ा डिगर्स जो एकदम में टॉप मुझ से टॉप मुझ बोल सकता हूँ वो सब भी मुझ को मेरा साथ संपर्क में रहता है कोई पॉलिटिक्स का बाद नहीं करता है लेकिन जब 22 साल एक बेक्टी एक पार्टी में रहता है अब अगर कॉंग्रेस के ओपरेशन लोटरस के दावो में सचाई है तो ये देखना भी ज़रूरी है कि जारखंड में बीजेपी की सरकार कैसे बन सकती है जारखंड में जे एमेम के 30 विधायक हैं सरकार में जे-म-म का समर्थन करने वाली कॉंग्रिस के 18 विधायक हैं वहीं बीजे-पी के 26 विधायक हैं बीजे-पी के सहयोगी AJSU के 2 विधायक हैं मतलब जारखंड में NDA के कुल 28 विधायक हैं वहीं NCP के एक और CPIM के एक विधायक हैं वहीं दो विधायक नर्दलिये हैं जारखंड में बहुमत कांकड़ा 42 है NDA के 28 विधायक हैं अगर कॉंग्रेस के 10 विधायक तूटकर NDA के साथ आते हैं तो उसकी ताकत 38 विधायकों की हो जाएगी दो नर्दलिये विधायक भी अगर NDA के साथ आ जाएं तो उसकी ताकत 40 विधायकों की हो जाएगी राश्ट्रपती चुनाओं के दोरान जारखंड में कॉंग्रेस ने पार्टी लाइन से हट कर द्रापदी मुर्मू को वोट किया था सूतरों की माने तो जारखंड मुक्ती मोर्चा और कॉंग्रेस की सरकार में आपस में ही ठनी हुई है भले ही एक गिरफतार हुए विधायक कैश के नाम पर कुछ भी कहें लेकिन एक बात तो तैह हैं कि हेमन सोरेन की सरकार पर संकट खत्म होता नजर नहीं आ रहा क्यामरा परसन सूरज पांडे के साथ मनोग्या लोईवाल कोलकाता एबीपी नियूज पर फिर से रूख कर लेते हैं महराश्रक जहां आज संजर राउत एडी की हिरासत में है एडी दफतर में ही है लगातार उनसे पूचताच हो रही है लेकिन एडी दफतर के लिए जब वो निकले थे उससे पहले की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं यह उनकी मा है संजर राउत की जो आरती उतार कर उन्हें आश्रवात देकर उन्हें भेज रही है एडी दफतर के लिए एक्स्क्लोजव तस्वीरें भी पिनियूस पर हम आपको दिखा रहे हैं इस दौरान उनकी मा भावुक भी हो गई जब उनका बेटा जो यहां से एडी अधिकारियों के साथ निकल रहे थे संजर राउत उसी दौरान घर के अंदर की तस्वीरें स्वक्त आपके सामने है संजर राउत की मा उन्हें आश्रवात देकर उनकी आर्थी उतार कर और उसके बाद यहां से निकले थे संजर राउत एडी के अधिकारियों के साथ एडी दफतर के लिए सुभा साथ बज़े से लगातार एडी के जो अधिकारी है वो उनके घर पर ही मौझूद थे लगातार पूछताच उनसे की जा रही थी तमाम तफ्तीश एडी के अधिकारियों के तरफ से हो रही थी लेकिन आखरकार उन्हें E.D. के अधिकारियों के साथ आना पड़ा E.D. के अधिकारियों ने उन्हें रासत मिलिया और उसके बाद E.D. दफ्तर पर मौजूद है इस वक्त संजे राउत लेकिन उससे पहले कि ये तस्वीरे परिवार जो की भावुक है इस वक्त परिशानी का ये पल पूरे परिवार के लिए रुक कर लेते हैं रौनक का रौनक तस्वीरे देख रहे हम घर के अंदर की तस्वीरे जब एक माँ अपने बेटे को यानि संजे राउत को इडी के अधिकारियों के साथ जाने से पहले अपना अशिरवात दे रही है तस्वीरे जो इस वक्त दिख रहे हैं निशित तौर पर किरी निए तक्षवीरे देखकर हम दिए समझ सकते हैं कि इसक्त संजे राउट को एडी के अधिकारी जो है वो जिरासत पर लेकर आगी के फुष्टाच के लिए इडी तक्तर ले जा रहेते हैं इसक्त परिवार के अंदर कितना अभुक्षण वो जो है वो इस सभी संकट से जो है वो जल्द बहार निकलेंगे और भगवान का आशिरवाद जो है बड़े बुरुत फुष्टों का आशिरवाद उनके साथ है लिहादा उन्हें घबराने के जरूरत है हमने देखा कि संजे राउट की जब बहार आये जब पहली बार मीडिया के सामन कि जिस तरह से उनको हिरासत भी लिया गया है हो सकता है तो उनकी गिरफतारी भी हो सकती है इसलिए फोड़ा सा नर्वस है उनको जरूर उनके चहरे पर दिखाई दे रहा था और वो शायद इसी वज़े से ताट इस घर के लोग है जब बहार निकल रहे थे तो काफी अज़ गए तेजी के अधिकारी घर पे था कौन-कौन? कौन-कौन मौज़ोद था राउत परिवार? जी देखें, मैं आपको बता दू कि जो संजर राउत को परिवार है वो जॉइंट फैमिली के तौरते ही वहाँ पर घर पर रहता है जो तीन मंजिला उनकी इमारत है, ज्राउंग दोर पर उनका किचन है और फर्स दोर पर तुलिल राउत को परिवार रहता है और थर्ट द हम दर्शकों को घर के अंदर की दिखा रहे हैं तस्वीरों में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि शुच मिरिए और भी लगातार उनके घर पर दिखाई दे रहे हैं जब संजर प आपने समर्तकों को हाथ हिला expanded हुए दिखाई दी आ, और शुभ जा है और इखनी आम स svब उनका अभिवादन स्थिकारते हुए दिखाई जिए उस वक्द ने उनके छोटे भाई जो है उनके साथ दिखाई दिये थे ठीक है शुक्रिया रॉनक फिलाल हमसे बातचीत करने के लिए तो यह तस्वीरे परिवार भावोक उस वक्त की तस्वीरे हैं जब संजराउत एडि अ. अ. कुछ रालिए यह जीए बादे है इती बाद्गी अखाई गार खांज धांजराई जए होगार दिये वादीईर फिलागु यह जए ऐं परिश्ए। प्रिशासन राहत कारे में जुटा हुआ है लेकिन बारिश होने और रह रहकर सड़कों पर पत्थर गिरने की वज़़से राहत के काम में भी रुकावटे आ रही है कैसे दरखते पहाडों के बीच जंदगी की जंग जारी है देखिए हमारी खास रिपोर्ट मोम की तरह पिघल रहे हैं पहाड कहीं दरक रहे हैं पहाड कहीं फिसल रहे हैं पहाड आस्मानी आफ़त के बीच पहाडों का तूटना एक ऐसी मुसीबत है जिसका अंदाजा बही लोग लगा सकते हैं जिनकी जंदगी पहाडों की साए में ही गुजरती है आस्मान से बरस्ती आफ़त की बारिश के बीच पहाडों में सफर यूँ भी खतरनाक और जान जोखी में डालने वाला होता है एक ऐसा ही खौफनाक मनजर उस वक्त केमरे में खैद हुआ जब एक बाइक सवार पर गहर बन कर तूट पड़ा एक पहाड कलेजा कपां देने वाला ये कोई फिल्मी सीन नहीं है ये उत्तराखंड के धारचूला की वो सच्ची घटना है जिसने देखने वालों के होश उड़ा दिये हैं कहते हैं मौत कब कहां किसे दबोच ले ये किसी को पता नहीं है और ऐसा ही हादसा धारचूल में भी पेश आया जब ये बाइक सवार मौत के पंजे से बाल बाल बच गया एक एक पल कीमती था पहाड तरक रहा था धीरे धीरे मिटी नीचे की तरफ आ रही थी और फिर अचानक बड़ी बड़ी चटाने तेजी से गिरने लगी इस बीच बाइक सवार ने अपनी मोटर साइकल का एकसूलेटर तेजी से दबा दिया और जैसे जैसे बाइक की रफ़तार बढ़ती गए जिन्दगी और मौत का फासला भी बढ़ता चला गया और इस तरह बाइक सवार की जान बच गई कहीं रुक रुक कर कहीं जमा जम और कहीं मूसलाधार बारिश आस्मान से बरस्ता ये पाने कहीं जीवन के लिए अमरित बन गया है तो कहीं लोगों के लिए बड़ी मुसीबत देश के अलग अलग शहरों में बारिश का तांडव जारी है लेकिन देश के पहाड़ी लाकों में बारिश का ये सितम डबल अटैक कर रहा है एक तरफ बारिश की वजह से नदी नाले उपान पर हैं तो वहीं दूसरी तरफ पहाड लोगों के सामने मुसीबतों का पहाड़ खड़ा कर रहे हैं भुस्खलन की ये डरामनी तस्वीरें उत्रा घंड के रोद्र प्रियाग की हैं जिन्हें देखकर ऐसा लग रहा है मानों पूरा पहाड ही तूटकर नीचे गिरने को बेताब हो गया है बारिश की वजह से यहां की जमीन खिसक गई और फिर इस से ऐसी तबाही आई कि पहाड का एक बड़ा हिस्सा सीधा सड़क पर आकर गिर पड़ा पहाड का ये मलबा इतना ज्यादा और तेजी से नीचे आया कि चारों तरफ धूल का गुबार चा गया लेंड स्लाइट से पहले की इन तस्वीरों को देखिए जैसे ही लेंड स्लाइट का खत्रा बना एक वक्ती जान जोखी में डाल कर मुबाइल पर इस तबाही को गैद करने के लिए आगे बढ़ गया पहाड में दरार की वजहा से बड़े बड़े पत्थरों के गिरने का ये सिलसला काफी देर तक इसी तरह चलता रहा और मलबा अपने साथ पेड़ों और बड़ी-बड़ी चटानों को खाड़ता हुआ नीची आकर सड़क पर फैल गया इस घटना की वजह से रूद्र प्रियाग के दारनाथ हाईवे पूरी तरह से ठप हो गया है उत्तरा घंड में लगातार हो रही बारिश के चलते कई लागों में भुस्खलन हो रहे हैं जिसकी वजह से रास्ते बंद हो गए है मासवाड़ा के करीब गुए भुस्खलन से केदारनाथ नैशनल हाईवे भी पूरी तरह ठप हो गया है हाईवे पर लगातार पत्थरों की बरसात हो रही है जिस वजह से हाईवे को खोलने का काम शुरू नहीं हो पा रहा है और हाईवे के दोनों छोरों पर केदारनाथ धाम आने जाने वाले यात्री फसे हुए है जिससे की तुरंत खोलने की परिकिरिया भी शुरू कर दी गई है और जैसे ही लैंड्सलाइड रुपता है वैसे इसको तुरंत खोल दिया जाएगा उत्राखन में के जगाहों पर भूस्कलन से रास्ते बंद हो गए है कमोबेश ऐसे ही हालात तुरी के कुछ इलाकों में भी देखे गए है जहां लैंड्सलाइड के बाद आवा जाही रुप गई है भारी बारिश के बाद तुरी में भूस्कलन की जो तस्वीरे आई हैं उनमें पहाडों के छोटे छोटे पत्थर सड़कों पर गिरते दिखाए दिये रहे हैं सड़कों पर पत्थरों के गिरने का ये सिलसला काफी देर तक चलता रहा जिसके बाद सड़क पर पहाड का इतना मलबा जमा हो गया कि रास्ता ही बंद हो गया टीरी के कुछ और इलाकों में कई जगह सड़कें द्वस्त हो गई हैं तो वहीं कई कच्चे रास्तों का नामों निशान तक बिट गया है बारिश के बीच पहाडों की कमजोर हो जाने की वज़ा से यहां लोगों की परेशानियां और ज्यादा बढ़ गई है और सफर पर निकले लोगों के लिए मंजिल तक पहुचना दुश्वार हो गया है भुस्कलन की इन घटनाओं के बीच कुछ लोग पानी के तेज बहाव के बीच भी जान जोखिम में डाल कर उफंते नदी नालों को पार कर रहे हैं अज आज कर जो है लगततार पारी चेत्रों में बारीस का मोसम जो है बहुत खतरनाक हो रखा है और इसी संब्ध में आज हमने लोगों के जो आएक्सन है उनसे मैंने बात करी थी जो हमारी जाकनी खाल और जिवाली मोटर मार गया है वो काफी दियों से बंद हो रखा है तो उन्होंने मुझे संतोस जनक जो है जबाब नहीं बताया जा रहा है कि लेंड स्लाइट की घटनाओं की वजह से तिहरी की 11 सल के बंद हो गई है जिसकी वजह से इलागों के लोगों को आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है परशासन के मार्जम से राजसरकार को ये अनरोद पतर भी बेजा और एक चेताओं ने भी दी थी कि इस समय जो बारिस का जो सिस्टम दिख रहा था जो माहोल दिख रहा था तो बहुत दूसरी तरह का था कि एक तम कहीं पर ज्यादा बारिस होना कई पर सुखा होना कई तरह दूसरी तरह की पिसम परिस्तिया हो रही थी और आज आप देख लिए पूरे जन्पद में लगभ जगा जगा लग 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 जो कि मौसम भॉजादा खड़ावे जब बारिस हो रही है बढ़ती जार खोलने में लग बॉद नोग नोग अदर सदके फिलाल बंद है और अभी जएसे चूचना मिला जो सकता हो और कोई बंद हो जाए तो हमारी जगा जगा मसीन लग ह बारिश का सितम और पहालों की मुसीबत उत्तरा खंट तक है सीमित नहीं है जम्मू के कठुआ जिले के बिलावर में भी तेज बारिश के चलते एक पहारी से चट्टान खिसक गई जिसके मलबे में दबने से दो मासुम बच्चों की मौध हो गई इस दर्दनाक हादिसे के बाद बचावदल ने मौके पर पहुँच कर शवों को बरामत कर लिया है देश के कई इलागों में भारी बारिश के चलते जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है लेकिन मुसीबतों का पहाड सब से ज्यादा पहाड़ी इलागों पर चुटा है उत्राखन के चमोरी से लेकर नैनिताल, रूत्र प्रियाग, पितोरागर से लेकर टिहरी और धार्चुला तक भुस्कलन ने ट्रैफिक की रफ्तार पर प्रेक लगा दिया है वहीं लगातार दरकते और गिरते पहाड लोगों के लिए मुसीबत के पहाड बन गए है तो मिनियरम पाइम बहे गाए एक अब लगातार अभी अपकी स्टोन शूद भी कर रहे हैं लगातार पत्थर गिर रहे हैं सीपेज भी काफी हो रहा है पानी पानी का तो डैमेज तो काफी हुआ अभी हमार पास बेस भी नहीं है ताकि हम इसको कहीं पे वालिंग करके या तो कहीं चोटा मटा वाल करके इसमें ट्रैफिक कर सकें पत्थर गिर रहे हैं और हैट काफी है यहां पे मांटेन की अभी जिस अभी स्टेबल होने के बाद ही इसकली सर्वे करने के बाद ही काई पाएंगे कि इसमें की स्टेश्यम ट्रीटमेंट करेंगे तो मॉन्सून के इस मौसम में हम लगातार देख रहे हैं आस्मानी बारिश का सितम जो मैदानों और पहाडों पर गिर कर कईयों के लिए मौत की बारिश बन रही है जान के साथ-साथ माल, मकान, खेत और इमारते इसका शिकार हो रही है इस वक्त देश में फिर से कई जगह तो मैदानों में ये स्कूल, अस्पताल समे पूरे के पूरे पूरे पुल को गिरा रही है इस आफ़ती बारिश ने फिर ले ली है कई जिंदगियां जिन में मासूम भी शामिल है जगह जगह बादल फट रहे हैं, नदिया और नाले उफान पर हैं, हर तरफ प्रकृति का कोहराम है चक्टानी खिसक रही है, बरसात कर रही है लगातारत्याचार भूस खालन ने रोक दिये है जिंदगी की रफ्तार सेलाब में सांसे अटक रही है, मौसमी बरसात जिंदगी की दुश्मन बन रही है प्रकृति का प्रकोप जारी है सेलाब में खेत खली हान और मकान डूब रहे है, वाहन डूब रहे है देश में बार बारिश से जंता बिहाल है और पहारों पर बरसात दोहरा सित्म धाहा रही है हर दिन नई तस्वीरे बता रही है कि प्रकृति का तांडव जारी है उत्राखन समेट दूसे बाहरी इलाकों में इस वक्त हालाद बहुत बुरे है और पिछले दो दिनों से यहां बारिश के चलते बादल फटने और लैंड स्लाइज की कई घटनाए पेश आ रही है मौसम की मार और लाचार लोगों की तस्वीरे लगातारा रही है मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों में उत्तरा खंट समेट वेस्ट यूपी में भारी बारिश की चेतावनी भी दी है हालात कैसे हैं यह आप हाल की तस्वीरों से देखे एक ही दिन पहले शनिवार को जोशी मठ का हाल ये है बद्रिनात राश्ट्री राजमार्ग फिर बंद हो गया क्योंकि लामबगर नाले में फिर उफान आ गया शुक्रवार से 22 घंटे बंद रहने के बाद कुछ घंटों के लिए खुला था हाई वे लेकिन नाले के पानी ने फिर सड़क माग को बहा दिया वाश आउट कर दिया इसी दौरान एक वाहन नाले पर फंस गया वाहन के लुड़क कर अलखनंदा नदी में जाने का खत्रा बढ़ गया इसको देखते हुए जेसी भी मशीन से वाहन खीच कर निकारा गया मौके पर पैदल रस्ता बना कर पुलिस ने याग्जियों को रेस्क्यू किया अब धार चुला के ये तस्वीरें आपकी धर्कन बढ़ा देंगी एक बाइक सवार बढ़ता है फिर अचानक उपर से मलवा बरसता है ये लैंड स्लाइड है यानि लगातार बारिश से चट्टान एक हिसक रही है और इससे बाल बाल बच किया बाइक सवार और धार चुला में ही प्रक्रति की तबाही का ये आदम भी रेखी जहमा जहम बारिश तो एक तरफ लेकिन उसके साथ ये खौफनाक मनजर दूसी तरफ धार चुला बाजार के लोगों की जानाफत में आ गई जब शुकरवार को एल धारे के पास यहां पहारी से गिरने लगा मलवा सौ मीटर के दाइरे में आर्मी और पुलिस ने लगाया कर्फ्यू प्रशासन ने यहां गिरे मलवे से सौ मीटर दाइरे में आने वाले घरों मकानों को खाली भी करा लिया इस बीच कुमाउ स्काउट के 20 जवानों के अलावा एस्टी आरेफ पुलिस जवान मौके पर तैनात हुए पहार से कि रहे बोलडर और मलवे से कुछ अन्य मकानों के भी ध्वस्त होने की संभावना लगातार बनी हुई है उधर धार चुला में ही बादल फटने की धटना की वजह से अचानक धॉली न दी और महाकाली का जलसतर भढ़ गया सोबला की काम वालों ने प्रिशासन को घटना की सूचना दी जानका नुकसान तो नहीं हुआ लेकिन बेली पुल बहने से तवागाट सोबला सड़क दो से तीन हफ़तों के लिए बंद रहने की आशंका बढ़ दे ने निताल में देखिए एक उफंते बरसाती नाले ने कैसे दी चुनौती दो जुन्दगियों को गौलापुर में बरसाती नाले को ये दो बाइक सवार पाट करने की कोशिश में लगे थे और तब ही बाइक पानी के तेज बाव में खिसकती हुई नीचे सेलाब में उतर गई पुलिस के जवानों और स्थानिय लोगों ने पानी में पूद कर बहते युगों को बचाया और आस्मानी आफ़त का कहर एक मकान पर देखी यह तस्वीर है धारचुला के मल्ली बाजार की जहां शुकुरवार को टीम मंजिला मकान कुछ इस तरह ध्वस्त हो गया वीडियो तो उतना साफ नहीं लेकिन बात की तस्वीरों में साफ दिख रहा है मकान का मल्वा उत्रा खंड में औरंज एलर्ड जारी हुआ है देश भर में अगले कुछ दिनों में मौसम विभाग के अनुमान के मताबिक 31 जुलाई और एक अगस के दोरान पिहार में और 31 जुलाई से दो अगस के दोरान पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत के शेश हिस्सों में भारी बारिश हो सकती है मौसम विभाग की माने तो मताबिक भारत में अगले चार से पांच दिनों तक गरच के साथ छेट कुछ बारिश जारी रहने के संभाव ना है और उत्तरा खंड के अलावा भी दूसरे पहारी शहर लगातार आस्मानी मुसीवत का सामना कर रहे है जम्मू के कथवा जिले के बिलावर में तेज बारिश के चलते एक पहारी से चटाने खिसकी जिसके बाद उसके मलबे में दबने से दो मासूमों की मौत हो गई बचाव दलने मौके पर पहुँचकर दोनों मासूमों के शवों को परामत किया कथवा की ही दूसी तस्वीर में यहां कुछ लोग तो दिख रहे हैं लेकिन जो नहीं दिख रहा वो है एक ट्रैक्टर जिस पर तीन लोग सवार थे ये ट्रैक्टर दरसल इस पानी के बहाद में कुम हो गया जम्मू के कथवा जिले में तरनाह नाले में अचानक आई बाहर से वहां काम कर रहा ट्रैक्टर बह गया फिलहाल तरना नाले का जलसतर कम होने के बाद महाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाये जा रहा है लोगों का पता नहीं है यह तस्वीरे हमें याद दिलाती है एक हफ्ते पहले के मध्य पर देश का वो खौफनाक मनजर जब छिंदवारा में एक ट्रैक्टर देखते देखते कांगला नदी में समा गया था पिसले कई हफ्तों से मौनसून ने देश का हाल बिहार कर रखा है इस हाथसे में भी अंदर बैठे दोनों लोग तो बाढ़ में तैर कर जान बचाने में कामयाव हुए लेकिन तीसरा शख्ष जट्रैक्टर को साइट दिखा रहा था वो इसकी चपेट में आ गया पहाडों से लेकर मैदानों तक बारिश का कहर जारी है जान पर आफ़त आ गई हैं लोग बह रहे हैं शहर की शहर जलमगन हो रहे हैं प्रकृती कत प्रलै सब कुछ बहा ले जाने पर आमादा है यूपी के सहारन पुरकीन तस्वीरों में दिख रहे हैं कुश्रद धालू जिन में बच्चे भी शामिल है माश शाकुंबरी देवी के मंदर से दर्शन कर लोट रहे शाधालू को बरसाती नदी पार कर आ रहे हैं पुलिस कर भी सहारन पुर की ये दूसी तस्वीर है कजबा सारपावा की जहां लगातार एक घंटे से हो रही बारिश से पुरा हाल हो गया अंबाला रोड हाइवे ने ले लिया नदी का रूप पानी की निकासी का कोई साधन नहीं दिखता बाजारों महलों में भी भर गया पानी सहारन पुर में ये आज की तस्वीर नहीं है बलकि कुछ दिनों से ही यहां हाल बुरा है शिवालिक की पहाडियों पर हो रही बारिश के कारण बरसाती नदियां उफान पर चल रही है जिसके चलते शाकुम्भरी देवी में बरसाती नदी को पार करने में लोगों को रोका जा रहा था पुलिस लोगों को पानी उतरने पर नदीबाग करने के लिए कह रही थी दूसी और हथनी कुन बैराज से 50,000 क्यूजिक पानी छोड़ा जा चुका था बादशाही बाग खोल में पानी कर जलस्तर बढ़ने पर स्कॉर्पियो गारी पानी में भसे देख सकती है जिसे पानी कम होने पर ट्रैक्टर की मदद से निकाला गया हमने देखे सरकते पहाड, गिरता मलबा और बहते बाहन और इनसान लेकिन पानी का प्रले इमारत की इमारत को भी नुकसान पहुँचा रहा है यहें बिहार के कटिहार जिले के अमदाबाद प्रखंड का उत्क्रमित मध्य विद्याले इमारत का एक हिस्सा देखते देखते डह गया और कटकर गंगा नदी में समा गया कटिहार के अमदाबाद प्रखंड में हर साल गंगा नदी से भीश और कटाब होता है पिशले साल इसी स्कूल का रसोई घर और एक कमरे का कुछ हिस्सा पहले ही कटकर नदी में समा चुका है ये हैं शर्मा जी जो राद का खाना और देश दुनिया की सुर्खियां तोनों लेते हैं सुमित अवस्थी के साथ अब ये हैं इनके पड़ोसी बैनर जी साहब मिश्टी दोई खाते खाते पूरा बंगाल जान लेते हैं सुमन दे के साथ इनकी तरह आप भी देखें अपने फेवरेट न्यूज एंकर को एक ही एप पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी लिउज आप को रखे आगे